जैस्री कृष्णा राधे राधे बिल्ली त्रिगुन स्राप का संकेत है तो बिल्ली का घर में आना या फिर केवल इस रूप में दिखना होता है सूब आखिर वो कौन से रूप में दिखना सूब होता है और कौन सा रूप में दिखना स्राप का संकेत होता है देखे धर्म सास्त्र के अगर हम माने तो बिल्ली मा लक्ष्मी की बहन अलक्ष्मी का वाहन है अलक्ष्मी यानि दर्लिता की देवी मानी जाने वाली लक्ष्मी को राहु गरह का के अधिन भी माना गया है और बिल्ली को पित्रों का रूप भी माना गया है यानि एक तो औलक्षमी का वाहन हो गई दूसरा राहू के अधीन बिल्ली का आता है राहू की सवारी भी कहा जाता है और बिल्ली को पितरों का भी रूप माना जाता है तो खास तोर पर जैसे की गाय, कुता, बिल्ली, कबुतर, का उल्ले कई धार्मिक कहानियों में है तो ऐसे में कुछ जानबर तो देवी देपताओं के सवारी हैं इन जानवरों से जुड़े सुव असूप संकेतों के बारे में हमारे धार्नाए हैं लेकिन जब बिल्ली की बात आती है तो अक्सर सुव असूप जैसे सवाल आते है मन में कि बिल्ली का बार बार घर में आना क्योंकि बिल्ली मा लक्ष्मी की बेहन और लक्ष्मी का वाहन जो दर्टा की देवी है तो अगर घर आ जाए तो क्या होगा ब्यक्ति के जीवन में त्रिगुन स्राप यानि ओलक्ष्मी राहू और पित्रों का तिब्र कोप यानि प्रकोप के संकेत हैं तीन तीन स्राप एक साथ बिल्लियां लेकर घुमती है अपने साथ एक तो ओलक्ष्मी राहू दूसरी और तीसरा पित्रों का तो ऐसे में बिल्ली को काली सक्ती का प्रतीक भी माना जाता है वास्तु सास्त में बिल्लियों को नकात्मक उर्जा का स्रोत कहा गया है क्योंकि बिल्लियां जहां होती है नेगेटिविटी जादा होती है लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्ली से जुड़े सभी संकेत गुरे ही होते हैं अच्छे भी होते हैं सुब भी होते हैं कई बार सुब संकेत ऐसे होते हैं कि घर में संपन्नता बढ़ा देता है तो बिल्ली के सुब असुब संकेत क्या हैं पर फेले हम असूप संकित के बारे में समझते हैं, अगर हम नारत पुरान की मानें, तो बिली के घर में बार बार आना अच्छा नहीं माना गया है, क्योंकि सास्र कहता है, कि बिली का घर में रखा दूद पीजाना, या फिर उसमें मुह मार देना धन्हानी का ही संकेत है आपके घर में दूद है बिल्ली आके मुह लगा देती है पी जाती है गिरा देती है ये अच्छा नहीं माना जाता है अगर बिल्ली आपके घर में मल त्याग कर दे तो अन्होनी की संभावना बढ़ा देता है तो बिल्ली का घर में मलत्या करना अच्छा नहीं है लिकिन इसके बिप्रीत अगर हम दक्षिन भारती की प्रमप्राओं को माने तो बिल्ली को सु माना जाता है क्योंकि दक्षिनी सभ्यता की में बिल्ली को बुरी सक्तियों से ब्यक्ति की रख्षा करने वाला बताया गया है और इसके प्रतीक के तौर पर अगर हम करनाटक के भी बात करें तो बिल्ली का एक मंदिर भी है यहां एक हजार बड़सों से भी पहले की एक परंपरा है कि बिल्ली की पूजा की जाती है यहां बिल्ली को दे भी ममगमा का अफ़तार माना जाता है लेकिन अगर हम विदेसों की बात करें चीन जापान की तो यहां भी बिल्ली को सुप्रतीक माना गया है पेंग सुई में भी में सफेद बिल्ली पालते हैं लेकिन बिल्ली से जुड़े कुछ सुब असुब संकेत होते हैं जो हर जगा माने जाते हैं अब आप कहीं जा रहे हैं और बिल्ली रास्ता काट दे तो कई लोग असुब मानते हैं लेकिन क्या आपको पता है बिल्ली अगर दाहिने तरब से बा और जाए तब यह असूब होता है और अगर बिल्ली केबल रास्ते में नजर आ जाए या फिर किसी और दिसा से रास्ता काड़ती है या फिर आपके पीछे से गुजरती है तो यह असूब नहीं होता आम तोर पर घर में एकदम से सफेद बिल्ली आती है तो यह अच्छा माना जाता है क्योंकि सफेद बिल्ली अपने साथ सुव समाचार लेकर आती है सफेद बिल्ली के आगमन से घर की सभी नकात्मक उड़ जाएं समाप्थ हो जाती है लेगिन काली बिल्ली देखिए सास्त्रों में काली बिल्ली को बहुत ही यसू माना गया है कहा जाता है कि काली बिल्ली काली सक्तियों का प्रतीक है काली बिल्ली अगर रास्ता काट जाए तो अब सकुन होता है काली बिल्ली आप से टकरा जाए या आप पर हमला करे तो यह ब्यक्ति के जीवन में आने वाले संकट को बताता है संकट आने का प्रतीक होता है और घर में काली बिल्ली का होना भूत प्रेत के होने का भी संकेत माना जाता है यानि हर हाल में काली बिल्लिया असुभ है दूसी तरफ सपने में अगर आपको बार-बार बिल्ली दिखती है तो इसका क्या फल होता है सपने में बिल्ली का बार-बार दिखना अच्छा नहीं माना जाता क्योंक आपको धनहानी हो सकती है आपके खर्चे बढ़ सकते हैं आपके परिवार में किसी के स्वास्थानी हो सकती है तो अगर आप सपने में काली बिल्ली देखते हैं तो धनलाब होता है काली बिल्ली आप पर हमला करती है तविया असुप संकेत है लेकिन अगर सपने में सफेद बिल्ली देखते हैं तो इसका मतलब है कि बुरा समय ख़त्म होने वाला है यानि अगर हमला करते दिखे तो फिर गरबर है नहीं तो उतना बुरा नहीं है अब सुबह सुबह आप सोकर उठे हैं और बिल्ली दिख जाए देखिए सुबह सुबह अगर आपको बिल्ली दिख जाए तो घर में कोई महमान आने वाला है ऐसा समझना चाहिए या भी कोई मित्र आप से मिलने आ सकता है अगर किसी बिद्यार्थियों को सुबह सुबह बिल्ली नजर आ जाए तो उसको पढ़ाई लिखाए में किसी एक्जाम में परतिविता परिच्छा में उसको सफलता मिलने के ये सुबसंकेत मान जाते हैं अगर आपके घर में बिल्ली बच्चा दे दे तो इसका मतलब होता है कि जल्द ही आपके घर में कोई सुबह मंगल कारे होने वाले हैं या सुबह समाचार मिलेगा बच्चों को हाथ ना लगाए उन्हें हानी ना पहुंचाए बिल्ली की इस बात का आप ध्यान रखिएगा तो आज हमने बिल्ली से जुड़ेवे बहुत साइच चीजें देखी कहा जाता है बिल्ली यदि घर में आएगी तो कुछ न कुछ जरूर असुब होगा क्योंकि इसे नकात्मक उर्जा से जोड़ कर देखा जाता है बिल्ली के आने से पॉजिटिव टी का नास होता है क्योंकि बिल्ली के आना तंत्रमंत की साधना करने वाले जो लोग होते हैं बिल्ली को काली सक्ती के प्रतीक के रूप में मानते हैं और यदि किसी के घर में बिल्ली का आना बार बार होता है तो उस घर में रहने वाले लोगों के स्वास्त में भी उतार चड़ा होता है तो इसलिए बिल्लियों को बार बार घर में आने से रोकिए और बिल्ली की नकात्मक उर्जा घर से दूर करने के लिए सत्नायन भगवान की कथा करबा सकते हैं गर में नियमीत रूप से संक बजाईए आखिर क्या करन है कि बिल्ली असुब है देखिए बिल्ली के घर में बार बार आने से बिल्ली के दूर पी जाने का डर नहीं रता बलकि घर में बिल्लियां नकात्मक उर्जा लाती है जो नारत पुरान उसमें कहा गया है कि बिल्लियों के पैरों की धूल जहां भी लगती है वहां सकात्मा कुर्जा की हानी होती है सुपता का नास होता है और बिल्ली की रोने की आवास तो डराबनी होती ही है अब माना जाता है बिल्ली अगर घर में आकर रोने लगे तो घर के किसी सदस से क्यों स्वास की हानी या मौत जैसी सूचना मिल सकती है तंत्र मंत्र में भी बिल्ली की ही यहां पर पूजा मानते हैं वो लोग सत्ति का प्रतिक मानते हैं और बिल्ली का सम्मंद पित्रों से भी है तो बिल्ली का घर में आना असुब है और सोएवे हैं बिल्ली आकर सिर चाटने लगे तो सरकारी मामले में फस जाईएगा और बिल्ली का पैर चाटना बिमार होने का संकेत है बिल्ली उपर से कूत कर चली जाए तो परेसानिया आती ह जीवन में तो हम आपसे विजा लेते हैं जानकारी कैसी लगी जरूर बताईएगा हरहर महादेब धन्यवाद प्लीज लाइक कर सबस्क्राइब जरूर करें और सेर भी करें